यह हमारी सरकार ने टंकियां मामा को सन्मान दिया, यह हमारी सरकार ने पहली बार भगवान बिर्सामुंडा की जन्ती पर जन्जातिये गवरव दिवस की शुरुवात की, आप मुझे बताईए, इस कॉंग्रेस को क्या एक भी सीट पर मोका मिलना चाहिए क्या, एक पर भी मिलना चाहिए क्या, पूरी तरह क्लिंग करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, साथियों, कॉंग्रेस ने अब आजकाल एक इंडी अलाइज बना कर देश के खिलाब बिगुल फुक दिया है, ये लोग आपस में एक दूसरे से जगडते हैं, कि लेकिन कहते हैं कि मोदी को रोकने के लिए साथ आए, लेकिन असल में उन्हें मोदी को नहीं रखना है, इंडी गरबंदन वालों को मोदी को रोकना नहीं है, देश के विकास को रोकना है, इसलिए ये लोग मोदी को गालिया दे रहे हैं मोदी को धमकिया दे रहे हैं मैं आपना सब कुछ छोड़कर देश सेवा के मीशन को लेकर चला दूए मोदी के लिए मेरा भारत ही मेरा परिवार है जो लोग अपनी तिजोरिया भरने राजनिती में आये हैं वो मोदी को धमकिया दे मोदी तो अपनी कमाई भी देश के काम लगा देने के आदत रखता है मैं MP की दर्ति से बताना चाहता हूं मोदी भक्त है महाकाल का मोदी चुपता है तो या तो जनता जनारदन के सामने या महाकाल के सामने मैंने महाकाल से देश सेवा के लिए गालिया और अपन को परदास करना सीखा है और मैंने देश विरोधी ताकतों को अंजाम तक पहुंचाना भी सीखा है मोदी इनकी घीदर भक्कियों से डर्ने वाला नहीं है साथियों ये इंडी गटबजन मुझसे कितना चीड़े हुए हैं ये पुरा देश देख रहा है मोदी देश की सुरुक्षा की गारंटी देता है तो ये लोग मोदी को गाली देते हैं मोदी कस्पिर से 370 को हटानी की गारंटी पूरी करता है तो ये लोग पाकिस्तानी की भाषा बोलने लग जाते हैं मोदी गरीब कल्यान की गारंटी देता है माताव वेनों के लिए इजद गर बनाने की बात करता है ते लोग मोदी का मजाव उड़ाते हैं बाला गाड की धर्ती राम पाईली की भुमी जो भगवान राम के वनगमन से जुड़ी है उनी राम लला की जब प्रान प्रतिष्णा होती है ते लोग मोदी को गाली देते हैं और केवल मोदी को गाली देतों समझ आता है इंडियानाइस के लोग सनातन धर्म को नश्करने की सौगन खाकर इस चुनाव में उत्रे हैं भाई और बेनों मुझसे इनकी एक और बड़ी दुश्वणी है बीजेपी सरकार आज बस्टा चार के एक एक रास्ते को बंद कर रही है बीजेपी सरकार गरीबों के हग का पैसा सीठे गरीबों के खाते में भेज रही है जिन्होंने देश का पैसा लूटा है अब उनके उपर कानून का सिकंजा भी कसा जा रहा है परिवारवाजी पार्टियों के नेताओं के पांथ से खुले आम सैंक्रों करोड रुपे बरामत हो रहे हैं नोट गिनने वाली मशीने थक जाती बिगर जाती है खराब हो जाए लेकिन कॉंग्रेस पार्टियों इड्डी गर्बंदिर के लोग बिना किसी शर्म के खुले आम प्रस्टाचारियों पर कारवाई रोकड़े के लिए रेलिया कर रहे हैं मैं कहता हूं प्रस्टाचार हटाओ वो कहते हैं प्रस्टाचारी बचाओ इंडी अलाइंस पर इकटा हुए ये लोगों की मुझसे यही दुश्मनी है लेकिन मैं आपको गरंटी देता हूं प्रस्टाचार का पैसा जिस जिस तीजोरी मैं गया है उसे मैं बहार निकालके रहूंगा अगले पांच साल ये काम और तेजी से होगा होना चाहिए सक्ति से होना चाहिए साथियों तीसरे कारकाल में देश बड़े और एतिहासिक फैसले ले सके इसलिए मुझे आपका भरपूर आशिरवात चाहिए बीजेपी ने बालागाट से श्रीमती भारती पारधी को और मनला से स्री भगंसी कुलस्ते को प्रत्यासी बनाया है इन्हें आप रिकॉर्ड मतों से विजई बना करके भेजेंगे तो मोदी को मजबूती मिलेगी उन्नीस एपरिल को गर में कितनी ही भेंकर क्यों न हो हमें मतदान के पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ दे है तोड़ेंगे इस बार हमने हर पॉलिंग मुझ जीतना है जीतोगे ज्यादा से ज्यादा मतदान कराओगे अच्छा मेरा एक काम करोगे करोगे इधर से ता आवाज नहीं आ रही करोगे तो पीछे ता आवाज नहीं आ रही मेरा काम करोगे पका करोगे लिगी दे चुनाव वाला काम नहीं है करोगे देखिए 19 एपरिल तक आप अलेक परिवारों में जाएंगे जब उन सबको मिलने जाएं तो उनको कहना कि अपने मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको प्रणाम बेजा है मेरा प्रणाम पहुचा दोगे हर घर में पहुचा दोगे जब मेरा प्रणाम आप पहुचा होगे नहीं तो हर घर के माता बहने मुझे आशिरवात देगी और उनके आशिरवात मेरी बहुत बड़ी उर्जा है देश के लिए दोड़दे की ताकत है परिजाओं बोलिये भारत माता की है भारत माता की भारत माता की बहुत-बहुत धन्यवार